नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
नियोजन नीति का विरोध कर रहे छात्रों में दो फाड़। Jharkhand में 60-40 आधारित नई नियोजन नीति का कई छात्र संगठन विरोध कर रहे हैं। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन के द्वारा बजट सत्र के आखिरी दिन विधानसभा घेराव कर अपना विरोध दर्ज कराया गया। साथ ही छात्रों के द्वारा डिजिटल आंदोलन भी किया गया। ट्विटर पर हैशटैग साठ चालीस नई चलतों के नारे के साथ सरकार की नई नीति का जमकर विरोध हुआ और करीब साढ़े तीन लाख ट्वीट किए गए। लेकिन अब छात्र संगठनों में दो मत सामने आ रहे हैं। जानकारी हो कि Jharkhand यूथ एसोसिएशन और Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने बीते कुछ दिन पहले नई नियोजन नीति के विरोध में 8 अप्रैल को मुख्यमंत्री आवास घेराव, 9 अप्रैल को मशाल जुलूस और 10 अप्रैल को Jharkhand बंद आहूत किया था। लेकिन राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के निधन के बाद Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने प्रेस वार्ता बुलाकर ऐलान किया है कि जगरनाथ महतो के सम्मान में कार्यक्रम को स्थगित कर दिया गया है और 19 अप्रैल को Jharkhand बंद बुलाया गया। वहीं इसके बाद Jharkhand यूथ एसोसिएशन ने बीते शनिवार को प्रेस वार्ता कर यह जानकारी दी है कि उनके द्वारा Jharkhand बंद तय तारीख को ही किया जाएगा। साथ ही केंद्रीय संयोजक इमाम शफी ने कहा है कि हमारी तैयारी पूरी है, हम अडिग हैं। बता दें कि 10 अप्रैल को आहूत Jharkhand बंद है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत कक्षा दो तक का पाठ्यक्रम तैयार। राज्य में राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत पाठ्यक्रम तैयार करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। शिक्षा नीति के तहत कक्षा दो तक पढ़ाई के लिए पाठ्यक्रम तैयार हो गया है, जबकि कक्षा तीन से बारहवीं तक का पाठ्यक्रम इस वर्ष के अंत तक तैयार हो जाएगा। केंद्र सरकार की ओर से पाँच वर्ष तक की पढ़ाई के लिए राष्ट्रीय स्तर पर करिकुलम फ्रेमवर्क तैयार किया गया था। इसके लिए सभी राज्यों से जानकारी मांगी गई थी। राज्यों द्वारा दी गई जानकारी के आधार पर केंद्र सरकार द्वारा पाठ्यक्रम की रूपरेखा तैयार की गई थी। अब उसी आधार पर राज्य की ओर से पाठ्यक्रम तैयार किया गया है। पाठ्यक्रम राज्य सरकार की सहमति के लिए भेजा जाएगा। कुर्मी आंदोलन समाप्त। आदिवासी कुर्मी समाज का आंदोलन पांचवें दिन समाप्त हो गया है। कुर्मी समाज ने रविवार सुबह ग्यारह बजे आंदोलन खत्म करने की घोषणा की है। कुर्मी समुदाय अनुसूचित जनजाति का दर्जा देने सहित अन्य मांगों को लेकर धरना पर बैठे थे। आदिवासी कुर्मी समाज 5 अप्रैल की सुबह 5 बजे से आगरा डिवीजन के कुस्तौर और खड़गपुर डिवीजन के फेमस पुलिस स्टेशन पर रेल चक्का जाम कर अनिश्चितकालीन धरना पर बैठे थे। कुर्मी समाज को अनुसूचित जनजाति का दर्जा देने की मांग को लेकर समाज के लोग रेलवे ट्रैक जाम कर बैठ गए थे। इस आंदोलन के कारण हावड़ा से मुंबई और हावड़ा से नई दिल्ली जाने वाली रूट पूरी तरह से बाधित थी।
Jharkhand में कोरोना के छह नए मामले। देश भर में कोरोना के मामले एक बार फिर बढ़ते नजर आ रहे हैं। देश के कई हिस्सों में कोरोना के नए मामले में वृद्धि हो रही है। कई राज्यों में तो मास्क को फिर से अनिवार्य कर दिया गया है। इसी बीच Jharkhand में भी कोरोना के नए मामले सामने आ रहे हैं। Jharkhand के स्वास्थ्य विभाग की ओर से शनिवार रात जारी आंकड़ों के मुताबिक 24 घंटे में राज्य में कोरोना के छह मामलों की पुष्टि हुई। हालांकि अच्छी बात यह भी है कि 24 घंटे के अंदर सात लोग कोरोना से रिकवर भी हुए हैं। इसके बाद अब राज्य में कोरोना के एक्टिव केस की संख्या संतावन है। Jharkhand की खेल नीति में नौकरी देना प्राथमिकता में नहीं। Jharkhand की खेल नीति में खिलाड़ियों को नौकरी देने के मामले को कभी भी प्राथमिकता के स्तर पर नहीं रखा गया। ऐसे में राज्य निर्माण के बाद से राज्य के खिलाड़ी नौकरी पाने के लिए तरस रहे हैं। मजबूरी में उन्हें केंद्रीय संस्थानों या फिर दूसरे राज्य का सहारा लेना पड़ता है। इसमें कुछ नौकरी पाने के लिए सफल रहते हैं, लेकिन कई खिलाड़ी उम्र गुजर जाने के बाद तरसते रह जाते हैं। हकीकत में खेल और खिलाड़ियों के मामले में Jharkhand हमेशा आगे रहा है। खिलाड़ियों ने अपनी प्रतिभा से पूरी दुनिया में Jharkhand का परचम लहराया है। इसमें क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी, तीरंदाजी, एथलेटिक्स, कुश्ती, लॉन बॉल सहित अन्य खेल शामिल है। खिलाड़ी तो पूरी मेहनत और लगन से पदक जीतकर अपने राज्य का मान बढ़ा रहे हैं, लेकिन राज्य सरकार उनके इस मान का सम्मान नहीं कर रही है। जमशेदपुर में हनुमान झंडा के बांस में मांस बांधे जाने पर हंगामा। जमशेदपुर के कदमा शास्त्री नगर ब्लॉक नंबर तीन चौक के पास हनुमान झंडा के बांस में असामाजिक तत्वों ने पॉलीथीन में मांस का टुकड़ा बांधे जाने के बाद से पूरे इलाके में तनाव का माहौल है। पुलिस फोर्स को तैनात कर दिया गया है। शनिवार को दो घंटे तक हुए हंगामे के बाद रविवार को सुबह स्थिति शांत है, लेकिन शास्त्री नगर में किसी भी स्थिति को नियंत्रित करने के लिए पुलिस फोर्स तैनात है। बता दें, हनुमान झंडा के बांस में मांस बांधे जाने की जानकारी मिलते ही काफ़ी संख्या में भारतीय जनता पार्टी भाजपा के कार्यकर्ता व हिंदू संगठनों ने नेता जमशेदपुर के कदमा स्थित शास्त्री नगर ब्लॉक नंबर तीन चौक के पास जुट गए। गुस्साए लोगों ने हंगामा शुरू कर दिया। आक्रोशित नेताओं व कार्यकर्ताओं ने इस तरह के कृत्य को अंजाम देने वालों के खिलाफ कार्रवाई की मांग करते हुए नारेबाजी शुरू कर दी है। पलामू में कोयला से भरी मालगाड़ी दो हिस्से में बटी। पलामू जिले के मोहम्मदगंज सतबहिनी रेल स्टेशन के बीच रविवार की अहले सुबह अप मालगाड़ी संख्या छः डबल जीरो पाँच जीरो एनपीजीए का कोयला से भरी डिब्बे कादल गांव के पास डगरा नामक स्थान पर दो हिस्से में बट गया। खंभा संख्या तीन सौ इकतालीस बाई पैंतीस से लेकर खंभा संख्या तीन सौ इकतालीस बाई सैंतीस के बीच अलग हुए हिस्से खड़े रहे। मालगाड़ी के दो हिस्से में बटे डब्बे की जानकारी के बाद तत्काल चालक शिवनाथ कुमार ने मालगाड़ी खड़ी कर अलग हुए हिस्से को जोड़ने का प्रयास में जुट गए हैं।
Jharkhand महिला फुटबॉल टीम बनी ग्रुप चैंपियन। Jharkhand की महिला फुटबॉल टीम सत्ताईसवीं हीरोज नेशनल सीनियर महिला फुटबॉल प्रतियोगिता में अपने ग्रुप की चैंपियन बन गई है। प्रतियोगिता में इकतीस टीमें हिस्सा ले रही है और Jharkhand को ग्रुप चार में छत्तीसगढ़, लद्दाख, दिल्ली, जम्मू कश्मीर और मध्य प्रदेश के साथ रखा गया है। शनिवार को Jharkhand ने अपनी आखिरी लीग मैच में मध्य प्रदेश को तीन जीरो से हराकर ग्रुप चैंपियन बनने का गौरव प्राप्त किया। बता दें, Jharkhand की ओर से आशा कुमारी एक जबकि खुशमा किस्पोट्टा ने दो गोल किए हैं। हजारीबाग में सात साल की बच्ची से सिपाही ने किया दुष्कर्म। हजारीबाग शहर के कोर्रा थाना क्षेत्र में किराए पर रहने वाले जवान पर एक सात साल की बच्ची से दुष्कर्म का आरोप है। बच्ची की चिल्लाने पर परिजनों ने आरोपी को पकड़ लिया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने जवान को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी गिरिडीह जिला में तैनात है। वर्तमान में वह Ranchi स्थित होटवार जैप दस में प्रशिक्षण ले रहा है। जवान सुशील तिर्की ने शुक्रवार रात अपने साथ के एक फ्लैट में रहने वाली सात साल की बच्ची को हवस का शिकार बनाया है। तीन दिवसीय दौर पर पहुंचे बीजेपी प्रदेश प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी। रविवार को भारतीय जनता पार्टी के Jharkhand प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी Ranchi पहुंचे। Ranchi पहुंचने के बाद एयरपोर्ट पर भाजपा के कार्यकर्ताओं ने उनका जोरदार स्वागत किया है। इस दौरान प्रदेश प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने कहा है कि राज्य में कई तरह की समस्या है, जैसे भ्रष्टाचार, महंगाई, महिलाओं की सुरक्षा। इन सभी समस्याओं के निदान के लिए वह जनता के बीच जाएंगे और लोगों को जागरूक करेंगे कि इस सरकार को बदलने का काम करे और संवैधानिक तरीके से वर्तमान सरकार को हटाकर भारतीय जनता पार्टी को जिम्मेदारी दे। एयरपोर्ट पर पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि कांग्रेस के लोग हर जगह यह शिकायत दर्ज करा रहे हैं कि उनके नेता राहुल गांधी की सदस्यता भारतीय जनता पार्टी के कारण चली गई, जबकि पूरा मामला कोर्ट में है और जो भी निर्णय लिया गया है वह न्यायालय के द्वारा लिया गया है। ऐसे में यदि कांग्रेस के लोग भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाते हैं तो वह पूरी तरह से निराधार है। कोरोना को लेकर आज बैठक। देश में कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से अलर्ट है। विभागीय स्तर पर पूरी तैयारी की गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री लगातार कोरोना की स्थिति पर नजर बनाए हुए हैं। इसे लेकर वो लगातार मंत्रियों और अधिकारियों के साथ मीटिंग कर रहे हैं। बता दें, महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक जैसे राज्यों में संक्रमण की रफ्तार काफ़ी तेज है, तो अन्य राज्यों में भी लगातार नए केस मिल रहे हैं। ऐसे में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने पिछले दिनों अलग अलग राज्यों के स्वास्थ्य मंत्री और स्वास्थ्य सचिव के साथ वर्चुअल मीटिंग कर कई महत्वपूर्ण निर्देश दिए थे। विभाग के विश्व स्तर सूत्रों से जानकारी मिली है कि आज शाम पाँच बजे से सात बजे तक एक बार फिर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया, स्वास्थ्य मंत्रालय के वरिष्ठ अधिकारी, देश भर के जिला अधिकारियों और जिला उपायुक्तों, सिविल सर्जनों के साथ बैठक करेंगे। इस बैठक में सभी राज्यों के स्वास्थ्य सचिव और स्वास्थ्य मंत्री भी शामिल होंगे।
अवैध खनन मामला, ईडी ने पंकज मिश्रा पर एफआईआर दर्ज करने का लिखा था पत्र। साहेबगंज जिले में एक हजार करोड़ के अवैध पत्थर खनन मामले में ईडी ने पंकज मिश्रा, विष्णु यादव व अन्य पर प्राथमिकी दर्ज करने का निर्देश दिया था। पर डीएमओ ने इस मामले में पंकज के सहयोगी अभय उर्फ पिट्टू यादव तथा विष्णु यादव उर्फ छोटू यादव के खिलाफ जिरवाबाड़ी ओपी में प्राथमिकी दर्ज कराई। पंकज मिश्रा का जिक्र तक नहीं किया गया। इस बीच तीन दिनों की ईडी की जांच के बाद शनिवार को जिला प्रशासन ने कार्रवाई की है। ईडी ने जिला खनन पदाधिकारी, सदर एसडीओ, सदर डीएसपी, मंडरो सीओ, जिरवाबाड़ी थाने से अवैध खनन को लेकर स्पष्टीकरण पूछा है। इधर साहेबगंज स्थित महादेवगंज में चार क्रशर ध्वस्त कर दिए गए तथा एक को सील कर दिया गया है। बोकारो और रामगढ़ की घटना के पीछे का कनेक्शन जानने के लिए बैठक। बोकारो में माओवादियों द्वारा अंजाम दिए जाने वाली घटना के पीछे की वजह लेवी बताई जा रही है। इधर गोला में भी हुई घटना के पीछे इसी वजह का जिक्र किया गया। ऐसे में पुलिस इन दोनों घटनाओं के पीछे कनेक्शन का भी अंदाजा लगा रही है। जानकारी के मुताबिक अय्यर गांव के पास एक पानी टंकी निर्माणाधीन है और पेयजल आपूर्ति के लिए पाइपलाइन बिछाया जा रहा है। बताया जा रहा है कि इसी निर्माणाधीन पेयजल आपूर्ति योजना के एवज में तय लेवी नहीं मिलने के बाद सामने आ रही है। घटना को अंजाम देने के बाद उग्रवादी भी जोर शोर से कह रहे थे कि जो पाइपलाइन में काम करेगा उसके साथ यही अंजाम होगा। बोकारो के नवाडीह में ग्रामीणों ने युगल जोड़ी को मंदिर में कराई शादी। नवाडीह प्रखंड के नारायणपुर हरि मंदिर में ग्रामीणों ने एक प्रेमी युगल की शादी करा दी। फेक नारायणपुर थाना क्षेत्र के लहिया ग्राम निवासी एक युवक प्रकाश कुमार महतो और नारायणपुर गांव की युवती रीता कुमारी के बीच प्रेम प्रसंग काफी दिनों से चल रहा था। दोनों एक दूसरे से छिप छिप कर मिला करते थे। आठ अप्रैल की रात प्रेमी प्रकाश कुमार प्रेमिका से मिलने उसके घर नारायणपुर गांव पहुंचा था। गांव में अजनबी युवक को देख ग्रामीणों ने पूछताछ शुरू की। शुरुआत में युवक ने बहाना बनाया, लेकिन ग्रामीणों ने कड़ाई से पूछा तो वह सच उगल दिया। उसने स्वीकार किया कि युवती के साथ उसका प्रेम प्रसंग काफ़ी दिनों से चल रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.